इंग्लिन के खिलाफ चौथे माज की पहली पारी में इंडियन टीम लड़ खड़ा गई ये शसी जैसौल को छोड़कर इंडियन टीम के बाकी बाटर्स इंग्लिश बोलर्स के सामने मुश्किल में नजर आए खासकर उनके स्पनर, शोय बशीर और टॉम हाटली के सामने जिसके बाद राची की पिच्च को लेकार इंग्लिन के दिगच्स्ट्ट ब्रॉड और माइकल बॉन ने सवाल उठाए है Stuart Broad के मताबिक इंडिया ने AC Pitch तयार कर इंग्लिंड को हावी होने का मौका दे दिया है उन्होंने सोचल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट किया मैं अक्सर इंग्लिंड के बारे में ट्वीट करता हूँ लेकिन इंडिया की बात कर रहा हूँ वो भारत में फ्लाट पेस्ट पिचो पर एक अधभुत टीम है जहां उनके स्पनस के स्किल निखर कर सामने आती है और वो गेंदबाजी में दूसरी टीम से कहीं बहतर होते हैं लेकिन कम उच्छाल वाली पिचो पर खेलने से विरोधी टीम को आप हावी होने का अधिक मौका देते हैं मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि उन्होंने इस तरह की पिच क्यों तयार की है वहीं पूर्व इंग्लिश कैप्टन माइगल वान ने सोचल मीडिया साइट एक्स पर ही पोस्ट किया भारत ने इस तरह की पिच तयार करके इंग्लिश को पूरी तरह से खेल मिला दिया है इसके लिए मैं उनका काफी शुक्र उजार ही बात मैच की करें तो दूसरे दिन इंग्लिश की टीम ने साथ विकेट पर 302 रन से आगे खेलना शुरू किया था जो रूट ने ओली रॉबिंसन की साथ मिलका स्कोर को धीरे धीरे आगे बढ़ाना शुरू किया दोनों स्कोर को 347 रन तक लेकर गए लेकिन रविंद्र जडिजा ने रॉबिंसन को आउट कर इंडिया को जरूरी ब्रेक्थू दिलाया रॉबिंसन 58 रन बना कर आउट हो गए इसके बाद शोय बशीर और जेमस एंडिसन जादा देर क्रीस पर नहीं टिक सके और दोनों प्लेयर्स बिना खाता खोले आउट हो गए इस तरह इंग्लिंड की पहली पारी 353 रन पर सबढ़ गई जो रूट 122 रन बना कर नौट आउट रहे जडिजा ने चार जबकि अकाश दीप ने तीन विकेट लिये जवाब में इंडियन टीम की शुरुआद भी खराब रही चार की स्कोर पर रोहिट शर्मा के तौर पर टीम को पहला जटका लगा वो दो रन बना कर आउट हुए इसके बाद शुमन गिल और यशुस्वी के बीच 82 रन्स की पार्टनर्शिप हुई गिल 38 रन बना कर आउट हुए जबकि यशुस्वी ने 73 रन की पारी खेली सरफरास 14, रजट पाटिदास 17 और जड़ी जब 12 रन बना कर आउट हुए दिन का खेल खतम होने तक इंजिन टीम का स्कोर 7 विकेट खोका 219 रन रहा दुरुप जुरेल 30 और कुल्दी प्यादव 17 रन बना कर क्रीज पर हैं इस वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है रविराज ने मैं हूँ गरिमा स्पोर्ट्स जोड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहे हैं लालन टॉप स्पोर्ट्स शुक्रिया